पूरे देश में प्याज बहुत मेहंगी हो रहे हैं और पिछले कुछ दिनों से जब भी मैं कोई भी प्रेस कांफरेंस करने बैठता था आपका पहला प्रशनी ही होता था कि प्याज कब से बेचना चालू करोगे अभी जो हमारी जानकारी है उसके मताबिक रिटेल में दिल्ली में 60 से 80 रुपए के बीच में डिबेंडिंग ओन दो कॉलिटी प्याज भी रहे हैं तो दिल्ली सरकार कल से प्याज बेचना चालू करेगी मार्केट में 23 रुपए 90 पैसे के साब से एक बार में एक व्यक्ति को पांच किलो एक परिवार के लिए पांच किलो प्याज दिये जाएंगे पांच किलो से ज़ादा नहीं दिये जाएंगे इसके लिए पूरे दिल्ली में 400 राशन की दुकाने चिन्नित की गई हैं उन 400 राशन के दुकानों पे और 70 मुबाइल वैंज के जरीए एक एक विधानसभा में एक एक मुबाइल वैंज जाएगी तो 70 मुबाइल वैंज के जरीए प्याज बेचे जाएंगे 400 दुकानों का मतलब हो गया कि लगबग 5 से ज़्यादा राशन के दुकाने पर असेंबली कंस्टिटरंसी इन 400 दुकानों के लिस्ट जो है वो कल अखवार के अंदर सारी पूरी लिस्ट आ जाएगी कि किस दुकान में प्याज बेचे जा रहे हैं केंदर सरकार से हम हर रोज आने वाले 5 दिनों का भी हमने ओरर जारी किया है एक लाख किलो प्याज डेली प्रोक्योर करेंगे केंदर सरकार से जो हम इन दुकानों के जरीए बेचेंगे अभी एक दो दिन बाद नवरात्रे शुरू होने वाले हैं और हमें लगता है कि नवरात्रों में प्याज की कंसम्शन काफी गिर जाती है कम हो जाती है तो इसमें इन पाँच दिनों के उसके हिसाब से एक्सपीरियंस के हिसाब से फिर हम आगे ओरर प्लेस करते जाएंगे डेली बेसिस पे और जब तक प्याज का रेट स्टेबल नहीं हो जाता तब तक हम प्याज बेचते रहेंगे समय समय पे इसकी समिक्षा करेंगे और देखेंगे कि अगर जरूर पड़ेगी तो दुकानों की संख्या या वैंस की मुबाइल वैंस की संख्या और बढ़ा दी जाएगी इसकी कॉलिटी को मॉनिटर करने के लिए अभी तो जो सीधे कल से जो शुरू कर रहे हैं पाँच दिन के लिए पहले पाँच दिन ये जो केंदर सरकार से आएगा सीधे उसको हम सप्लाई कर देंगे उस पे बहुत जादा हमारा नियंतरनी होगा इसके साथ ही हमारे दिल्ली सरकार से हम दो लोगों की टीम भेज रहे हैं नासिक तो जहां से केंदर सरकार के ट्रक लोड होके आएंगे दिल्ली के लिए वहीं पे हमारे दो अधिकारी जो हैं वो उसकी कॉलिटी की चेकिंग करके ही लोड करवाएंगे ताकि कॉलिटी खराब ना हो इसमें हर FPS को 4 रुपे प्रती किलो के हिसाब से वो दी जाएगी कमिशन दी जाएगी क्योंकि उसका अपना वेस्टेज भी होगा और उसकी अपनी प्रॉफिट भी है वो सब मिला के 4 रुपे प्रती किलो के हिसाब से दी जाएगी तो जैसा मैंने बताया आने वाले समय में अगर जूरूर पड़ेगी तो हम एक लाख किलो से जादा भी बढ़ा देंगे केंदर सरकार से इस बारे में कोई अभी रिस्ट्रिक्शन नहीं है तो हम चाहते हैं कि आपका प्याज का जाइका भी बना रहे आपकी जेब भी हलकी ना हो और ये प्याज आपकी आँखों में आसू ना लेके आएं अगर कोई कॉश्चन है तो हम उमीद करते हैं थोड़ी सी इमानदारी लोगों से भी उमीद करते हैं मतलब अगर बहुत जादा वोटर कार्ड दिखा के आधार कार्ड दिखा के प्याज बिकेंगे तो ऐसा देश भी हम नहीं चाहते हैं अभी फिलार्ण पंद्रा रुपे साथ पैसे ये दोनों प्राइस केंदर सरकार ने फिक्स करके दी हैं हमें केंदर सरकार हमें पंद्रा रुपे साथ पैसे पे देगी और केंदर सरकार का कहना है कि इसे हमें तेईस रुपे नब्बे पैसे पे बेचना है दोनों प्राइस उनके फिक्स कियों दोनों केंदर सरकार वो इस 23 रुपे 90 पैसे में से 4 रुपे जाएंगे तो एक तरह से अपके 19 रुपे हो गए ना 19 रुपे 90 पैसे हो गए और बाखी ट्रांस्पोर्ट वगएरा के अरे इक वर प्यास पेचा सा दिली सरकार दे तो तमाम जो राशन की दुद्मादों के वो मॉबाइल वैंज है ना यह वही तो है 70 मॉबाइल वैंज है एक विदानसपा में एक मॉबाइल वैंज लेकिन आने वाले समय में जरूर पढ़ेगी तो मॉबाइल वैंज की संख्या और काफी इंक्रीज कर देगी काला बाजारी पर कावाई चल रही है कोई होडिंग अलाओ नहीं करेंगे अगर आप लोगों की नजर में भी कही है अगर होडिंग नजर आए तो हमें बताइएगा तुरंत हम वहां पहुंचके उसको ठीक करेंगे बाजार में महंगा क्यों है इसलिए तो सरकार हमें उमीद है आज की इस प्रेस कॉन्फरेंस के बाद और जब मार्केट में प्याज उतरेगा कल से तो रेट में काफी कमी आने की उमीद है क्योंकि फिर उनको होडिंग अगर मान लीजे कि उछ लोगों ने होडिंग कर भी रखिया तो उनको कोई फायदा नहीं है जो लोग हमारी एफपेस वाली अगर मतलब हम से लेके ना वो तो होडिंग ही हो गई तरह से अगर किसी कोई होडिंग कर रहा है तो होडिंग इलिगल है आज भी अगर हमें पता चलेगा कि कोई होडिंग कर रहा है और मार्केट में प्याज को नहीं आने देर आर्टिफिशली वो लेके तो उसके पर कारवाई की जाएगी कानून के त झालियू